Chennai Super King versus Gujarat Titans. मुकाबला तो चेन्नई सुपर किंग की टीम जीत चुकी है, लेकिन बीच मुकाबले में मैच को रोक दिया गया था। क्यों रोक दिया गया था, पूरी डिटेल आप लोग को देंगे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चर्चा इस पर हो रही है कि आखिरकार महेंद्र सिंह धोनी ने मुकाबले को क्यों रोक दिया। और बहुत सारे लोग गुजरात के जो फैंस हैं वो कह रहे हैं कि महेंद्र सिंह धोनी ने मुकाबले में ड्रामा किया और मैच को बीच में रोक दिया, उसके कारण महेंद्र सिंह धोनी की टीम जीत पाई। लेकिन हकीकत क्या है उसके पीछे चलिए आप लोग को बताते हैं। महेंद्र सिंह धोनी चेन्नई सुपर किंग के कैप्टन है और कैप्टन जो होते हैं वो मैच को रोक सकते हैं, लेकिन जब वो मैच को रोकते हैं तो उन्हें नुकसान भी भुगतना पड़ता है और महेंद्र सिंह धोनी ने नुकसान भी भुगता। क्या नुकसान था, क्या नुकसान हुआ और मैच को क्यों रुका था, पूरी डिटेल आप लोग इस वीडियो में देंगे। तो आप लोग चैनल पर नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। महेंद्र सिंह धोनी ने मैच को इसलिए रोका था क्योंकि पाथिराना जो थे वो बाहर गए थे और महेंद्र सिंह धोनी को पाथिराना से गेंदबाजी करानी थी, लेकिन कुछ टाइम ड्यूरेशन होता है कि इस टाइम जब अगर कोई प्लेयर बाहर जाता है तो इतना टाइम के बाद ही अंदर आ सकता है, तो बस वही टाइम ड्यूरेशन था। तो महेंद्र सिंह धोनी जो थे, एक कैप्टन जो होता है वो मुकाबले को दस मिनट तक रोक सकता है, पंद्रह मिनट तक रोक सकता है, और उसका नुकसान यही होता है कि आप जितने देर मुकाबले को रोकेंगे आपको अंतिम ओवर में उतने ही प्लेयर आपको अंदर रखने होंगे, सर्कल के अंदर उतना ही ज़्यादा आपको प्लेयर रखना होगा, तो ये काफ़ी बड़ा नुकसान होता है। तो महेंद्र सिंह धोनी ने उस नुकसान को सहा और एक कैप्टन जो है वो मुकाबले को रो, रोक सकते हैं, एक नियम के तहत रोक सकते हैं। इसलिए महेंद्र सिंह धोनी ने महेंद्र सिंह धोनी को पथिराना से गेंदबाजी करानी थी, अदर को उस वक्त नहीं करानी थी, क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी जो है वो अपने बिल्कुल दिमाग से चलते हैं, इसी के कारण काफ़ी अच्छे तरीके से उस मुकाबले को जीत पाए। महेंद्र सिंह धोनी जिस बॉलर को जहाँ यूज़ करना होता है वहीं यूज़ करते हैं, कहीं पर भी किसी बॉलर को यूज़ नहीं करते। और महेंद्र सिंह धोनी को पता था कि अगर अभी हम पथिराना को अगर अभी यूज़ कर लेते हैं तो बाद में हम दीपक चहर को भी यूज़ कर लेंगे और जो तुषार देशपांडे को भी यूज़ कर लेंगे, तीक्षणा को भी यूज़ कर लेंगे और मुकाबला जो है मुकाबला में फिर से वापस लौट जाएंगे। क्योंकि जिस प्रकार से गुजरात टाइटंस की बल्लेबाजी शुरू हुई थी, एक समय लग रहा था कि चेन्नई सुपर किंग ये मुकाबला हार जाएगी, लेकिन महेंद्र सिंह धोनी ने गजब का पलटवार किया इस मुकाबले में और मुकाबले को पंद्रह रनों से जीत लिया। ये वही गुजरात टाइटंस की टीम है जिन्होंने आरसीबी के खिलाफ 200 रनों का बड़ा लक्ष्य को भी चेज़ कर लिया था, वो भी आसानी से चेज़ कर लिया था। शुभमन गिल ने शतक जड़ दिए थे, लेकिन महेंद्र सिंह धोनी की टीम ने 15 रनों से मात दे दी गुजरात टाइटंस को और फाइनल में महेंद्र सिंह धोनी की टीम पहुंच गई। महेंद्र सिंह धोनी ने बस इसलिए मुकाबले को रोका था और महेंद्र सिंह धोनी रूल के तहत मुकाबले को रोक सकते थे, इसलिए रोका क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी एक बहुत ही अच्छे कप्तान है और अपने दिमाग को लेकर के जाने जाते हैं, कैप्टन कूल के नाम से जाने जाते हैं, क्योंकि किसी भी परिस्थिति में महेंद्र सिंह धोनी अपना दिमाग लगाते हैं और मुकाबले को अपने पक्ष में ले आते हैं। एक समय तो ये मुकाबला जो था बिल्कुल लग रहा था कि गुजरात टाइटंस की तरफ चला गया। जब मुकाबला शुरू हुआ था तो लग रहा था कि ये जो पूरा मुकाबला है गुजरात टाइटंस के पक्ष में चला गया और वहीं जब राशिद खान बल्लेबाजी करने के लिए आए तो लगा कि राशिद खान तो इस मुकाबले को बिल्कुल आसानी से जीत दिला देंगे गुजरात टाइटंस के पक्ष में, लेकिन वही महेंद्र सिंह धोनी ने दिमाग लगाया और गेंदबाजों को जिस प्रकार से यूज़ किया और ये जो मुकाबला है ऑल आउट भी गुजरात टाइटंस को ऑल आउट भी कर दिया महेंद्र सिंह धोनी की टीम चेन्नई सुपर किंग ने गुजरात टाइटंस को ऑल आउट भी कर दिया और मुकाबले को पंद्रह रनों से भी जीत लिया। आखिरी गेंद में भी विकेट गिर गए और काफ़ी ज़बरदस्त, काफ़ी लाजवाब तरीके से महेंद्र सिंह धोनी की शुरुआत रही और आईपीएल में फाइनल में पहुंच चुके हैं। अब जो भी टीम चेन्नई सुपर किंग के सामने खेलेगी, अभी तीन टीम के ऑप्शन है, जैसे कि Mumbai Indians, Lucknow Super Giants और गुजरात टाइटंस, तीनों में से कोई भी टीम चेन्नई सुपर किंग के साथ फाइनल खेल सकती है। वैसे जरूर कमेंट करके बताएं कि फाइनल इस साल कौन सी टीम जीतेगी। फिर मिलेंगे दूसरी वीडियो को लेकर के, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें।